A very good morning to all of you. कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी जो IAS एग्जामिनेशन की जो प्रिपरेशन है, UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की जो तैयारी है वो अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, आप सभी जैसा कि जानते हैं कि आपकी जो फ्री UPSC की क्लासेस हैं, पूरी जो तैयारी है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर कराई जा रही है और इसी सीरीज़ में आपकी इंडियन इकोनॉमी की क्लास चल रही है। ठीक है, क्लास 18 लेक्चर नंबर 18 आज आपका होगा। ठीक है, और अभी तक की 17 क्लासेस हो चुकी हैं। जो बच्चे अभी तक की क्लासेस नहीं की हैं, ज़्यादा समय नहीं हुआ है, अभी ज़्यादा सब्जेक्ट की क्लासेस स्टार्ट नहीं हुई हैं, अभी इंडियन पॉलिटी आपकी शुरू होने जा रही है तो ज़्यादा अभी समय नहीं हुआ है। जो बच्चे अभी तक की 17 क्लासेस नहीं किए हैं वो एक प्लेलिस्ट बना दी गई है, उसकी जो प्लेलिस्ट की लिंक है वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप जाकर उस 17 की 17 क्लासेस आप लेक्चर आप कर सकते हैं। ठीक है, इसी के साथ साथ अब शुरू करते हैं आपके आज के 18 जो नंबर आप लेक्चर आपका है 18 है आज का, और ये शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूँ। देखिए, ONLY UPSC का ही एक दूसरा प्लेटफॉर्म है Shubham Mishra के नाम से। ठीक है, यहाँ पर आपको मेंटरशिप से रिलेटेड यहाँ पर क्लास मिलती रहती है कि UPSC की प्रिपरेशन में क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए, क्या नहीं करनी चाहिए। यहाँ पर एक वीडियो अपलोड की गई इसी चैनल पर, ONLY UPSC के दूसरे चैनल Shubham Mishra के नाम पर यहाँ पर अपलोड की गई है। जो टॉपर हैं आपके, वो टॉपर की जो नोट्स हैं वो वहाँ पर दिखाया गया है प्रॉपर कि आपको नोट्स ऐसे बनाना चाहिए। ठीक है, तो ये हमारा दूसरा चैनल जाकर आप सब्सक्राइब कर लें। इसकी जो लिंक है वो, ये जो वीडियो अपलोड की गई थी इस चैनल पर, इसकी जो लिंक है वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, उसकी लिंक जाकर वहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए अब ज़्यादा समय नहीं लेकर शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको जानते हैं आप सभी की यहाँ पर फ्री में तैयारी आपकी कराई जा रही है और उसी के साथ साथ आपको फ्री में जो बुक्स हैं वो भी यहाँ पर प्रोवाइड कराई जा रही हैं। ठीक है, मतलब आपको दी जा रही हैं। तो जो लोग बुक्स फ्री में चाहते हैं वो टेलीग्राम चैनल जो है हमारा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ पर जाएं, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको फ्री में बुक यहाँ पर प्रोवाइड कराई जा रही हैं। ठीक है, चलिए ज़्यादा समय लेकर अब शुरू करते हैं। अब एक बार प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में ये कमेंट करें कि <coughs> कल की क्लास में आपको क्या पढ़ाया गया था, क्या बताया गया था, ये एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। कमेंट सेक्शन में आप एक बार कमेंट करें कल की क्लास में आपको क्या पढ़ाया गया था। देखिए <coughs> लास्ट क्लासेस में मैंने आपको जब लास्ट क्लासेस एंड की थी तो उसमें मैंने आपको कहा था कि आपको ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में और क्रिप्टो करेंसी वगैरह को डिस्कस करेंगे। लेकिन ये जो टॉपिक है वो थोड़ा सा स्टार्ट करने से पहले आपके कुछ छोटे टॉपिक्स हैं वो मैं ख़त्म करना चाहूँगा। थोड़े से करंट से रिलेटेड अपडेटेड टॉपिक्स हैं, ठीक है, जो अपडेट होकर आपके सामने आए हैं। ठीक है, UPSC में करंट अफेयर का जो रोल है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और आपके जो नोट्स हैं वो अगर करंट अफेयर जो टॉपिक करंट में चल रहा होता है वो आपके कोर्स सब्जेक्ट से आप जोड़कर उसे नहीं देखेंगे तो ये एग्जामिनेशन आपसे काफ़ी दूर चला जाएगा। ठीक है, तो इसी को थोड़ा अपडेट करता हूँ मैं, और आपको फर्दर आपकी आगे की जो क्लास है उसमें आपको क्रिप्टो करेंसी और सब क्रिप्टो करेंसी और आपकी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी वगैरह के बारे में यहाँ पर डिस्कस करूँगा। लेकिन हमने यहाँ पर डिजिटल पेमेंट को देखा था, ठीक है। इसमें कुछ टॉपिक रह गया है, कुछ टॉपिक अपडेटेड है, वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं इलेक्ट्रॉनिक ऑर्डर या डिजिटल पेमेंट, इसी को क्या बोलते हैं, electronic order oblique digital payment, ठीक है। अब डिजिटल पेमेंट में क्या हुआ कि इसमें आरबीआई ने एक फीचर और ऐड किया और एक फीचर को जोड़ा। क्या है इसका नाम? एलपीपीएस। क्या है इसका नाम अभी मैं बताता हूँ, ये एलपीपीएस है क्या, ठीक है। एलपीपीएस फुल फॉर्म इसका क्या है? Light weight payment and settlement system. क्या है इसका full form? Light weight light weight payment and settlement system. Hindi में इसको बोलते हैं हल्के भुगतान और निपटान प्रणाली। क्या बोलते हैं हिंदी में? हल्के भुगतान एवं निपटान प्रणाली, निपटान प्रणाली। चलिए इसको हिंदी में ये बोलते हैं, ठीक है। अब ये है क्या? देखिए आरबीआई ने क्या किया, आरबीआई ने एनईएफटी, आरटीजीएस और ये जो आईएमपीएस, यूपीआई आप करते हैं, जो नेट बैंकिंग, डिजिटल पेमेंट जो करते हैं जितनी सारी, जैसे डिजिटल पेमेंट में आप क्या क्या करते हैं, आप करते हैं एन ई एफ टी आप करते हैं, एन ई एफ टी का प्रयोग करते हैं आप, है ना, नेफ्ट का प्रयोग करते हैं, और आरटीजीएस का प्रयोग करते हैं, और आप किसका करते हैं कमेंट सेक्शन में बताएं, आप आईएमपीएस का करते हैं, और किसका कमेंट सेक्शन में बताएं, यूपीआई वगैरह करते हैं। तो इसका प्रयोग आप क्या करते हैं, डिजिटल पेमेंट में करते हैं। तो आरबीआई ने क्या किया, ले आया आरबीआई एलपीपीएस ले आया, light weight payment and settlement system. अब आरबीआई ने कहा कि जब कभी ये जो एनईएफटी, आरटीजीएस, आईएमपीएस या यूपीआई ये जो हैं, इनका प्रयोग कभी-कभी जब बाधित हो जाए, कभी जब ये ना चले, तो इसके लिए क्या ले आया you RBI, RBI LPPS ले आया। क्या ले आया? आरबीआई लेकर आया, आरबीआई लेकर आया एलपीपीएस, एलपीपीएस। अब ये जो ये कैसे है, एक बार मैं आपको एग्जाम्पल के रूप में आपको समझाता हूँ। देखिए <laughs> आप सभी जानते हैं कि जब इलेक्ट्रिसिटी आउटेज होता है, बिजली कटौती होती है, ठीक है, बिजली कटौती मान लेते हैं हो गई, इलेक्ट्रिसिटी आउटेज हो गई, शॉर्टेज हो गई इलेक्ट्रिसिटी की, तो आपके घरों में तो आप क्या करते हैं, आप या फिर डीजल वाला जनरेटर यूज़ करते हैं या बैकअप यूज़ करते हैं, प्रयोग करते हैं ना। तो उसी प्रकार से डीजल जनरेटर है ये एलपीपीएस। क्या है आरबीआई का, क्या है ये डीजल जनरेटर है एलपीपीएस। क्या है? डीजल जनरेटर है एलपीपीएस, बात को समझिएगा। यानी एनईएफटी यानी क्या है ये जो आपका, यानी एनईएफटी जो है आपका, एनईएफटी एनईएफटी, ठीक है, आरटीजीएस आपका जो है या फिर आईएमपीएस यूपीआई है, आईएमपीएस यूपीआई जो है आपका के बाधित होने पर, के बाधित होने पर क्या करता है, होने पर एलपीपीएस का प्रयोग कर सकते हैं, कर सकते हैं। बात को समझिए, जो मैंने एग्जांपल दिया, इलेक्ट्रिसिटी आउटेज होगी यानी इलेक्ट्रिसिटी बिजली कटौती होगी, तो यहाँ पर क्या होगा, आप क्या यूज़ करते हैं, यहाँ पर आप डीजल वगैरह यूज करते हैं आप और बैकअप यूज़ करते हैं, करते हैं ना। तो ठीक उसी प्रकार से जब बाधित N E F T, R T G S, I M P S, U P I जब भी बाधित होने पर एल पी पी एस का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। अब बात को समझिएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या किया गया, आरबीआई इसको क्या बोलते हैं, आरबीआई इमरजेंसी बैकअप है ये, आरबीआई का इमरजेंसी बैकअप है ये, इमरजेंसी बैकअप है, ठीक है, emergency backup alternative to NEFT, NEFT या फिर आरटीजीएस या फिर आपका आपका आईएमपीएस वगैरह या आईएमपीएस यूपीआई, यानी इसका अल्टरनेटिव है, इसके, इसके विकल्प के रूप में है। किसके, इन सबों के विकल्प के रूप में क्या है, ये आपका ले आया गया, इन सबों के विकल्प के रूप में क्या ले आया गया आपका, ये आपका LPPS lightweight payment settlement system ले आया गया, ठीक है। अब ये जो ले आया गया इसमें क्या है, आपदा या युद्ध के चलते जब कभी आ, ये सारी जो प्रणालियां हैं एनईएफटी की सुविधा, आरटीजीएस, आईएमपीएस, जब कभी आपदा कोई आ जाए और या फिर कभी युद्ध हो जाए, तो ये सब प्राकृतिक आपदा युद्ध के चलते ये सब प्रणालियां जब कभी बंद हो जाएं तो ऐसे स्थिति में अस्थायी रूप में क्या प्रयोग किया जा सकता है, इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसमें क्या इस्तेमाल कर सकते हैं अस्थायी रूप में, ये आपका एलपीपीएस इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। एलपीपीएस क्या कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं to provide a temporary and portable solution during natural disaster and war, ठीक है। तो ये सारी ये क्या है आपका एलपीपीएस आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब प्रश्न ये है, ये आप इसको आप लिख लेंगे कि आपदा या युद्ध के चलते बाकी प्रणालियां जब बंद हो जाएं तो अस्थायी रूप से एलपीपीएस का प्रयोग करते हैं, ठीक है, अपने नोट्स में नोट कर लें, ठीक है। तो ये सारी हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि इसमें स्टाफ कितने हैं, कैसे काम करता है, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो ये क्या है, इंपॉर्टेंट नहीं है, इस पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। बस आप इतना जान कर रखिए कि अस्थायी रूप में या अल्टरनेटिव के रूप में N E F T, R T G S, I M P S के लाया गया, ठीक है, आरबीआई के द्वारा, ठीक है। चलिए अब अगला एक टॉपिक है एनपीसीआई का जो यूपीआई है उसने क्या किया। एनपीसीआई का जो यूपीआई है आप सभी जानते हैं ना, यूपीआई का किसकी मदद से, एनपीसीआई की मदद से बनाया ना, एनपीसीआई ने बनाया ना यूपीआई को। तो एनपीसीआई का जो यूपीआई है उसने क्या किया, एक सौ तेईस वन टू थ्री पे नाम का पे का एक फ़ोन फ्यूचर फीचर फ़ोन के लिए यहाँ पर एक नया विकल्प आया, ठीक है। फॉर, अभी मैं बताता हूँ ये है क्या, for feature phone. Feature phone आप ये समझिए जो कीपैड वाले वो फ़ोन है जिसमें इंटरनेट का यूज़ आप नहीं कर पाते हैं, तो उन फ़ोनों के लिए क्या किया गया, एनपीसीआई यूपीआई लेकर आया एक, किस नाम का, वन टू थ्री पे नाम से, ठीक है। क्या, किस नाम से, वन टू थ्री पे नाम से, ठीक है। किस फ़ोन के लिए, जिसमें कीपैड वाले फ़ोन हो गए हैं, जिसमें इंटरनेट नहीं यूज होता। तो क्या किया आरबीआई ने, यहाँ पर क्या किया आरबीआई ने, क्या किया आरबीआई ने मार्च 2022 में क्या ले आया, 123 पे नाम का ये फीचर फ़ोन के लिए यहाँ पर एक क्या, एक फीचर लाया, ठीक है, फीचर फ़ोन के लिए ले आया, ठीक है। अब इसमें क्या था, इसमें है कि उन साधारण फ़ोन में भी ये क्या करेगा, काम करेगा जिसमें इंटरनेट कनेक्शन की सुविधा नहीं होती है। बात को समझिएगा। अब ये क्या है अभी मैं आपको बताता हूँ, 123 पे है क्या, बस इतना अभी समझिए कि ये क्या है, ये जो सेवा है उन साधारण फ़ोन में भी काम करेगी, उन साधारण फ़ोन में भी, फ़ोन में भी काम करेगा जिसमें इंटरनेट कनेक्शन की सुविधा नहीं होती, इंटरनेट आप कनेक्शन की सुविधा नहीं होती, की सुविधा नहीं होती। चलिए बात को समझिएगा। देखिए ये यानी कि यूपीआई, ये जो आपका एनपीसीआई है वो एक नया प्लेटफॉर्म ले आया, किस नाम से, 123 पे नाम का। अब ये है क्या, कैसे है, ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए इससे पहले मैंने आपको पिछली क्लासेस में आपको याद होगा तो मैंने आपको बताया था कि जो आपका कीपैड वाले फ़ोन है उसमें क्या है, उसमें यूएसएसडी कोड और निन्यानवे हैश डालकर आप अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं कि आपके अकाउंट में कितना बैलेंस है, याद है ना, पता लगा सकते हैं बैलेंस का। तो ये फीचर, ये फीचर क्या था, उन फ़ोनों के लिए था किनमें, जिनमें इंटरनेट की सुविधा नहीं है, कीपैड वाले फ़ोन हैं, ठीक है। तो ये था। अब इसी को, इसी कीपैड वाले फ़ोन में और सुविधा, यानी इंटरनेट, जिस फ़ोन में इंटरनेट नहीं काम करता उन फ़ोनों के लिए ये फीचर लेकर आया है, आ, क्या बोलते हैं आपका आरबीआई, एनपीसीआई और इसकी मदद से 123 यूपी पे नाम का, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या है, इसमें क्या है आपका, इसमें आपका ये है कि इसमें जो गैर इंटरनेट वाले फ़ोन है उसमें आप क्या हो गई, सुविधाएं बढ़ गई। क्या हो गई, गैर इंटरनेट वाले फ़ोन की सुविधाएं बढ़ गई। क्या हुआ, गैर इंटरनेट वाले फ़ोन की सुविधा बढ़ गई, सुविधाएं बढ़ गई, ठीक है, बढ़ गई। अब इसमें क्या हुआ, क्या सुविधाएं बढ़ी, यूएसएसडी, ठीक है, पहले जो था यूएसएसडी हैज़ आपका डालते थे आप जो कोड, ठीक है, तो ये तो पहले से ही था, वो कोड डालकर आप अपना बैलेंस अकाउंट अकाउंट बैलेंस आप जान सकते हैं। इसमें और क्या बढ़ा दिया गया कि आईवीआर, आईवीआर इसमें बढ़ा दिया गया। क्या है, interactive voice response, interactive voice response, interactive voice response, इसका फुल फॉर्म बता रहा हूँ, वॉइस रिस्पॉन्स, वॉइस रिस्पॉन्स मतलब आप फ़ोन करके कीपैड वाले फ़ोन पर आ, क्या करते हैं, कॉल करके वहाँ से आईवीआर के थ्रू, जैसे आप कंप्यूटर आप कॉल करते हैं ना, कंप्यूटर उधर से आवाज़ आती है कंप्यूटर वाली, तो आईवीआर इस मदद से भी आप क्या कर पाएंगे, आप अपने बैंक अकाउंट से आप बैंक अकाउंट की सुविधाओं का लाभ उठा पाएंगे आईवीआर के द्वारा, ठीक है। याद है ना, आप कहीं फ़ोन करते हैं कस्टमर केयर को तो वहाँ से वो कंप्यूटर वाली आवाज़ जो आती है, तो ये क्या है, ये रिकॉर्डेड आवाज़ होती है, ठीक है। तो ये यहाँ पर क्या है, तो आईवीआर की मदद से, इंटरएक्टिव वॉइस रिस्पॉन्स की मदद से क्या कर पाएंगे आप, इसमें सुविधाएं इसमें बढ़ गई, आप अपने अकाउंट से जुड़ पाएंगे, ठीक है, कीपैड वाले फ़ोन से भी, ठीक है। इसके साथ साथ मिस्ड कॉल बेस्ड पेमेंट, ठीक है, मिस्ड कॉल बेस्ड पेमेंट भी यहाँ पर सुविधाएं बढ़ गई। Missed call based payment, based payment मतलब यूजर, आप ये कह सकते हैं user sends missed call, missed call and then system call him back, call him back in IVR। बात को समझिएगा, जैसे आपके पास ये कीपैड वाला फ़ोन है और आपका एक बैंक अकाउंट है, तो ठीक है, तो आप क्या करेंगे, अपने नंबर से क्या करेंगे, मिस्ड कॉल देंगे। ये इसका नंबर होगा, पे 123 का कोई एक नंबर है जो ऑफिशियल, उस पर आप क्या करेंगे, मिस्ड कॉल देंगे। अब जब मिस्ड कॉल आप देंगे तो उधर से क्या होगा, एक बार मिस्ड कॉल आप दे देंगे तो सिस्टम उधर से आपको कॉल बैक आएगी, दोबारा कॉल उधर से आएगी, ठीक है। कौन सी कॉल होगी, यही आईवीआर वाली कॉल होगी, ठीक है। अब इस आईवीआर वाली कॉल पे क्या करेंगे आप, वहाँ पे रिकॉर्डेड आवाज़ द्वारा जो आपको जैसे होता है ना, वहाँ पर अपने बैलेंस अकाउंट जानने के लिए एक दबाएं, दो दबाएं, तीन दबाएं, ये फीचर के लिए तीन दबाएं, ये फीचर के लिए चार, तो ये आप क्या करेंगे, बटन अपने दबा दबा कर आप जो भी सुविधाएं लेना चाहते हैं वहाँ पर आप ले पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर ये क्या है, वही है कि missed call based payment, user send missed call and then system call him back in IVR, ठीक है, आईवीआर में आपको कॉल आ जाएगी। तो ये क्या है, फीचर बढ़ा दिया गया, नेट जिसमें नहीं चलता फ़ोनों में, जो कीपैड वाले फ़ोन हैं उनमें भी फीचर्स बढ़ा दिए गए हैं, ठीक है। अब और क्या क्या यहाँ पर फीचर आपका बढ़ाया गया, यहाँ पर साउंड बेस्ड पेमेंट कर दिया गया, ठीक है। और इसी के साथ साथ ईजियर यूटिलिटी बिल पेमेंट, ठीक है, जैसे आप अपने कीपैड वाले ही फ़ोन से क्या कर पाएंगे, गैस, इलेक्ट्रिसिटी बिल, ये सब क्या कर पाएंगे, ये सब बिल भी आप क्या कर पाएंगे, पे कर पाएंगे, ठीक है। फ़ोन के ही मदद से फी, फीचर फ़ोन यानी कि आपके कीपैड वाले फ़ोन जो हैं उसकी मदद से आप गैस का बिल, इलेक्ट्रिसिटी बिल, जो बिल है ये सारे बिल आप क्या कर पाएंगे, पे कर पाएंगे, ठीक है। क्या कर पाएंगे, पे कर पाएंगे, भुगतान कर पाएंगे इसका, ठीक है। और क्या क्या इसमें फीचर ऐड किया गया, देखिए आप इसमें क्या करना होगा, आपको फीचर फ़ोन जो आपके कीपैड वाले फ़ोन है उसको बैंक अकाउंट से लिंक कराना होगा, ठीक है। क्या कराना होगा, कीपैड वाले जो फ़ोन है या फीचर फ़ोन है और कीपैड फ़ोन को कीपैड फ़ोन को बैंक अकाउंट से क्या कराना होगा, अकाउंट से लिंक कराना होगा, लिंक कराना होगा, ठीक है। अब जब लिंक करा लेंगे आप तो इससे आप क्या कर पाएंगे, पैसे भी ट्रांसफ़र कर पाएंगे, पैसे ट्रांसफ़र, ठीक है, पैसे स्थानांतरण भी कर पाएंगे। अकाउंट बैलेंस भी यहाँ पर आप जान पाएंगे कितना आपके अकाउंट में है, और क्या रिचार्ज भी कर पाएंगे आप, जैसे फास्टैग मैंने पढ़ाया था ना, वो फास्टैग रिचार्ज आप इसी फ़ोन से, कीपैड वाले ही फ़ोन से कर पाएंगे। और यूटिलिटी बिल जितने हैं वो भी आप क्या कर पाएंगे, इससे क्या अपना बिल जो है वो भर पाएंगे। तो मैं यहाँ पे शॉर्ट में लिखा हूँ, जो बोल रहा हूँ वो नोट करते रहें, ठीक है, नोट करते रहें, हमने नोट्स बनाते रहें, ठीक है। तो ये सारे फीचर्स यहाँ पे इसमें बढ़ा दिए गए हैं। अब प्रश्न ये उठता है इससे बेनिफिट क्या होगा, इससे क्या बेनिफिट होगा, ये कीपैड वाले फ़ोन में क्यों लेकर आ रहे हैं। तो यहाँ पर बेनिफिट ऑफ दिस क्या है, आप प्लीज़ अगर किसी के माइंड में आ रहा है तो प्लीज़ बताएं मेरे बताने से पहले बेनिफिट ऑफ दिस. मैं ये जानकर मानकर चलता हूँ, बेशक की क्लास लाइव नहीं होती, मैं ये लेकिन ये जानकर चलता हूँ, मानकर चलता हूँ कि आप जो कमेंट करते हैं वो आप ऑनेस्टली करते हैं, ठीक है। आप कमेंट में बताएं कि अब इससे बेनिफिट क्या होगा, क्यों ऐसा ला रहे हैं, कीपैड वाले फ़ोन में क्यों लेकर आ रहे हैं। तो आपके माइंड में कुछ आ रहा है कि नहीं? तो भाई क्या है, इससे क्या होगा की अब देखिए ये ग्राउंड पर आप सोचिए कि जो कीपैड वाला फ़ोन है आज की डेट में कौन लेकर चल रहा है, किसके पास कीपैड वाले फ़ोन है। बेसिकली सभी के पास एंड्रॉयड आईओएस फ़ोन है, सभी के पास, लेकिन कीपैड वाले फ़ोन किसके पास हैं? वो जो गरीब लोग हैं जिनके पास पैसे नहीं है, महंगा फ़ोन नहीं है जिनके पास, वो उनके पास क्या है, उनके पास कीपैड फ़ोन है। तो वो लोग कैसे, वो लोग इसका फीचर कैसे यूपीआई वाला जो फीचर है online payment, online digital payment से कैसे जुड़ेंगे वो? तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा जो गरीब लोग जिनके पास महंगा फ़ोन नहीं है वो भी डिजिटल भुगतान कर पाएंगे, ठीक है। गरीब लोग भी क्या कर पाएंगे, गरीब लोग भी लोग भी डिजिटल पेमेंट कर पाएंगे। डिजिटल भुगतान क्या है, डिजिटल भुगतान कर पाएंगे, कर पाएंगे, ठीक है। अब जब डिजिटल भुगतान कर पाएंगे तो इससे क्या होगा, वित्तीय समावेशन बढ़ेगा, फाइनेंशियल इंक्लूजन क्या होगा, वो बढ़ेगा। इससे क्या होगा, वित्तीय समावेशन बढ़ेगा। क्या होगा, वित्तीय समावेशन क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है, बढ़ेगा, फाइनेंशियल इंक्लूजन होगा इससे, ठीक है। तो ये आपका क्या है, ये आपका ओवरऑल ये आ, आपके ये कुछ फीचर हैं। पे वन टू थ्री नाम का, वन टू थ्री पे के नाम का एनपीसीआई लेकर आया है, ठीक है। आरबीआई का है, आरबीआई ने इसे, एनपीसीआई ने इसे डेवलप किया है और आरबीआई इसे लेकर आया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैं आ, कुछ चीज़ें और थोड़ा सा फैक्ट आपको बताना चाहूँगा, ठीक है। देखिए यूपीआई इकोनॉमिक सर्वे 2000 आ, जो आपका 23 का था, उसमें कुछ आंकड़े निकल कर आए यूपीआई को लेकर, ठीक है। यूपीआई को लेकर क्या है, कुछ आंकड़े। अब जो आंकड़े मैं लिखवाता हूँ ये आपने मेंस के आंसर में आप डाल सकते हैं कहीं, जब भी डिजिटल पेमेंट की बात आई, ये सब क्या है, ये आंसर राइटिंग के ही फैक्ट हैं जो आप कहीं हर जगह देखो। अगर आपके पास नॉलेज है बहुत ज़्यादा और आपको ये नहीं पता कि कहाँ किसका कितना प्रयोग करना है, तो ये नॉलेज बहुत बर्बाद है आपकी, कहीं आप नहीं इसका यूज़ कर पाएंगे। लेकिन अगर आपके पास नॉलेज थोड़ा सा ही है, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन आपको ये मालूम है ये थोड़ी भी नॉलेज जो है वो मुझे कैसे कहाँ प्रयोग करना है ताकि मुझे ज़्यादा बेनिफिट मिल जाए, तो ये मान कर चलिए कम नॉलेज में भी आप क्या कर पाएंगे, आराम से इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर पाएंगे। लेकिन नॉलेज बहुत ज़्यादा आपके पास है, पता ही नहीं है, स्किल ही नहीं है क्या कहाँ डालना है, किसको कहाँ सप्लाई करना है, तो आप एग्ज़ाम आपके पहुँच से बाहर है, ठीक है। तो क्या है, कुछ आंकड़े आए UPI observation by economic survey ने कुछ आंकड़े निकाले किसके बारे में, यूपीआई के बारे में, ठीक है। वो UPI observation by economic survey, economic survey, ठीक है, किसमें, ईएस दो हज़ार तेईस, टू ज़ीरो टू थ्री, यानी आर्थिक सर्वेक्षण, ये इसका वही है ना, आर्थिक सर्वेक्षण, इसकी हिंदी आर्थिक सर्वेक्षण, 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 ठीक है। अब ये जो आर्थिक सर्वेक्षण 2023 में यूपीआई के बारे में कुछ क्या है, फैक्ट निकाले गए, ठीक है, फैक्ट निकाले गए। अब ये आर्थिक सर्वेक्षण क्या है कुछ लोगों को नहीं मालूम होगा, तो मैं आपको बता दूं। देखिए ये देश में आर्थिक जो रुझान है उसको बताता है, मतलब देश में आर्थिक स्थिति कैसी है, क्या चल रही है, तो उसको क्या करता है, उसका सर्वे करता है। ये इकोनॉमिक सर्वे क्या है, देश में जो आर्थिक रुझान चल रहे हैं, क्या कैसे स्थिति चल रही है अर्थव्यवस्था की, उसका सर्वे करता है। तो इसी को इकोनॉमिक सर्वे, हर साल ये इकोनॉमिक सर्वे यहाँ पर जारी किया जाता है। और UPSC के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कई आप लोग यहाँ पे इकोनॉमिक सर्वे जो आता है, सर्वे पूरा सर्वेक्षण, वो पढ़ते भी होंगे, ठीक है। तो 2023 का जो सर्वे आया आपका आर्थिक सर्वेक्षण का, यूपीआई के बारे में, वो कुछ इस प्रकार से था। देखिए इन यहाँ पर कहा गया कि साल 2019 फाइनेंशियल ईयर 2019 में जो है वो total number of digital transaction जो हुआ, मतलब डिजिटल में जो भुगतान हुआ, डिजिटल में जो भुगतान हुआ, टोटल नंबर ऑफ क्या है डिजिटल ट्रांजैक्शन जो हुआ, डिजिटल ट्रांजैक्शन इसे शॉर्ट में लिख रहा हूँ, मतलब कुल जो भुगतान डिजिटल माध्यम से हुआ, करोड़ में ये है, ठीक है, करोड़ में अभी जो आंकड़े लिखूंगा ये करोड़ में है, ठीक है। ये क्या हुआ फाइनेंशियल ईयर 2019 में ये कितना हुआ और यूपीआई का कितना भागीदारी रही डिजिटल पेमेंट में, यूपीआई की कितनी भागीदारी रही डिजिटल पेमेंट में, UPI share, UPI share of digital digital transaction transaction, ठीक है। मतलब फाइनेंशियल ईयर 2019 में डिजिटल ट्रांजैक्शन कुल कितने हुए, कुल कितने हुए 3100 करोड़। ये क्या है 3100, यहाँ पे कुल जो आंकड़े लिख रहा हूँ मैं करोड़ में लिख रहा हूँ। तो total number of digital transaction financial year 2019 में कितने हुए, 3100 हुए, ठीक है। और फाइनेंशियल ईयर 2019 में वहीं यूपीआई का डिजिटल ट्रांजैक्शन में कितनी भागीदारी रही, मतलब यूपीआई के द्वारा कितने डिजिटल ट्रांजैक्शन हुए, कितने 17% हुए, कितने फीसदी हुए, 17% हुए, ठीक है। तो ये 17% हुए। अब फाइनेंशियल ईयर किसमें, फाइनेंशियल ईयर आपका 2020 में क्या हुआ आपका, ये 4600 हो गया, क्या 4600 crore total number of digital transaction, कुल डिजिटल भुगतान कितने हुए 4600 करोड़। पहले तो 3100 करोड़ था ना 2019 में, अब ये 20 में बढ़कर कितना हो गया 4600 करोड़। और यूपीआई की भागीदारी कितनी हो गई डिजिटल ट्रांजैक्शन में, वो बढ़कर कितने परसेंट हो गई आपकी 27% हो गई, ये भी बढ़ गया, पहले 17 था अब 27 हो गया। अब फिर फाइनेंशियल ईयर 2000 आपका बाईस में ये आंकड़े दिखाते हैं, ठीक है। 22 में ये क्या हुआ, ये बढ़कर 8840 हो गई करोड़, कितनी हो गई अट्ठासी सौ चालीस, eighty eight forty, eighty eight hundred forty crore हो गई आपकी कुल डिजिटल ट्रांजैक्शन कितनी होगी बढ़कर, इतनी हो गई। और यूपीआई की भागीदारी कितनी हो गई यूपीआई की डिजिटल ट्रांजैक्शन में, मतलब यूपीआई के माध्यम से जो पेमेंट हुआ डिजिटल ट्रांजैक्शन में वो कितना हो गया, वो हो गया 52%। मतलब ये 17% पहले था 19 में, फिर 20 में 27, फिर 22 में कितना हो गया 52% तक बढ़ गया। तो अब क्या है, ये आर्थिक सर्वेक्षण 2023 के आंकड़े हैं, ठीक है, आंकड़े हैं। तो क्या है, जो आर्थिक सर्वेक्षण ने क्या पाया कि यूपीआई द्वारा डिजिटल भुगतान में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है। क्या पाया यहाँ पर, आर्थिक सर्वेक्षण, आर्थिक सर्वेक्षण सर्वेक्षण 2023 में क्या पाया, 2023 में पाया कि क्या, कि पाया कि यूपीआई द्वारा, यूपीआई द्वारा डिजिटल, डिजिटल भुगतान में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है, काफ़ी बढ़ोतरी हुई है, ठीक है, हुई है, ठीक है। तो ये क्या है, ये आपके कुछ आंकड़े हैं जो आप एक यहाँ पर डाल सकते हैं कहीं पर, ठीक है। यूपीआई ने ये ऑब्जर्वेशन का यूपीआई का इकोनॉमिक सर्वे ने किया, ठीक है। चलिए अब कुछ एक और आपका छोटा सा टॉपिक है UPI Lite नाम का। UPI Lite, मैंने आपको यूपीआई के बारे में तो पढ़ाया है, लेकिन ये आपका एक और फीचर ऐड हुआ है UPI Lite, ठीक है। ये क्या है, देखिए आप आसान शब्दों में आप ये कह सकते हैं कि इसकी मदद से यूपीआई पिन का इस्तेमाल किए बिना पेमेंट यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप, संभव हो पाता है। तो क्या है, इसकी, इसकी मदद से यूपीआई पिन का इस्तेमाल, का इस्तेमाल किए बिना, किए बिना पेमेंट, पेमेंट किया जा सकता है, ठीक है, पेमेंट किया जा सकता है, जा सकता है। बात को समझिएगा। देखिए, और आप जानते हैं कि यूपीआई में क्या होता है, आप अपने अकाउंट में क्या करते हैं, आप अकाउंट से सीधा बैंक ट्रांसफ़र करते हैं दूसरे के अकाउंट में, ठीक है। तो यूपीआई में तो ये होता है, ठीक है। लेकिन UPI Lite में क्या होता है, UPI Lite में क्या होता है कि आप अपने वॉलेट में, अपने वॉलेट में, जैसे फ़ोन, फ़ोन पे के वॉलेट में हो गया, आपके पेटीएम का जो पर्स होता है उसके वॉलेट में आप क्या कर लेंगे, आप UPI Lite में क्या कर लेंगे, उसके UPI Lite में आप एक पैसे डाल देंगे अपने अकाउंट से। अपने अकाउंट से मान लेते हैं दो सौ रुपये, चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये आपने क्या कर दिए, इसमें डाल दिए, ठीक है। अब क्या है, अब आपके पास मान लेते हैं इंटरनेट का नहीं है, नेट की कनेक्टिविटी नहीं है, तो भी आप क्या करेंगे, नेट नहीं भी है तब भी आप यहाँ पर जो आपके पर्स में पैसे पड़े हैं ना, वो क्या कर पाएंगे, आप अगले के अकाउंट में यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देंगे यहाँ से बिना नेट के। तो इसकी मदद से यहाँ पर क्या होगा, बिना नेट के ट्रांसफ़र कर पाएंगे। और क्या है, आपको यहाँ पिन भी डालने की ज़रूरत नहीं है। मान लेते हैं पाँच सौ रुपये यहाँ पे आपके अकाउंट में है और ये जेठालाल के अकाउंट में आपको ट्रांसफ़र करने हैं, कुछ दो सौ रुपये ट्रांसफ़र करने हैं, तीन सौ, कुछ भी इसको भुगतान करना है आपको। तो इसी पर्स आपके पास नेट नहीं है, आप मान लेते हैं किसी गाँव में ऐसे गए हैं जहाँ आपके पास नेट नहीं है, तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर क्या होगा, आप बिना नेट के डायरेक्ट ट्रांसफ़र कर देंगे यहाँ पर बिना किसी नेट के। और यहाँ पर पिन भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जो यूपीआई पिन आपका डालने की ज़रूरत पड़ती है ना यूपीआई में, यहाँ पिन भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर सीधा क्या कर पाएंगे आप, ट्रांसफ़र कर देंगे इसके अकाउंट में। तो क्या है, ये जो ये जो क्या है, आप सबसे पहले अपने बैंक अकाउंट से यहाँ UPI Lite वाले में आप क्या करेंगे, यहाँ अपने वॉलेट में क्या कर लेंगे, ट्रांसफ़र कर लेंगे। और बाद में क्या होगा, यहाँ पर इसे ट्रांसफ़र कर देंगे बिना नेट की मदद से और बिना UPI Lite सॉरी बिना यूपीआई पिन की डाले हुए यहाँ पर इस पर आप संभव कर पाएंगे, ठीक है, बना पाएंगे आप इसकी ट्रांजेक्शन को, ठीक है। तो इसमें क्या है, और आप कह सकते हैं कि बिना किसी इंटरनेट के भी इससे आप पैसे का भुगतान कर पाते हैं। क्या है, बिना बिना किसी इंटरनेट की, बिना किसी इंटरनेट के भी आप पैसे का भुगतान पैसे का भुगतान कर पाते हैं कर पाते हैं। अब यहाँ पर कुछ यहाँ पर बंदिशें हैं, लेकिन इसमें क्या है, बंदिशें हैं। सपोज that यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपने अपने इस अकाउंट में क्या है, जो वॉलेट में है, आपने मान लेते हैं हज़ार रुपये आपके पड़े हैं, ठीक है, और यहाँ पे आपको कितने का भुगतान करना है, यहाँ पे आपको कितने का करना है, दो हज़ार रुपये का भुगतान करना है। तो यहाँ से आप एक बार में कितना कर पाएंगे, इस इस सर्विस से आप एक बार में मात्र पाँच सौ रुपये तक का कर पाएंगे एक बार में। आप ऐसा कर लें कि आप एक बार में बीस हज़ार ट्रांसफ़र कर दें तो नहीं हो पाएगा, सिर्फ और सिर्फ बिना इंटरनेट के, बिना पिन डाले हुए सिर्फ एक बार में पाँच सौ ही आप यहाँ पर ट्रांसफ़र कर पाएंगे, ठीक है। तो क्या कर पाएंगे, सिर्फ पाँच सौ रुपये का भुगतान ही बिना किसी पिन के आप यहाँ पर कर पाएंगे, ठीक है, बिना किसी पिन के आप यहाँ पर भुगतान कर पाएंगे बिना पिन के, ठीक है। अब देखिए इसमें और भी फीचर्स कुछ हैं, ठीक है। जैसे पहला क्या मैंने आपको बताया कि पर ट्रांजैक्शन पाँच सौ तक का भुगतान सिर्फ आप कर पाएंगे। क्या, प्रति ट्रांजैक्शन जो है, प्रति ट्रांजैक्शन ट्रांजैक्शन आप क्या कर पाएंगे, पाँच सौ तक का ही तक का ही भुगतान कर पाएंगे, ठीक है, भुगतान कर पाएंगे, ठीक है। अब इसमें एक और अगला फीचर ये है कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आप UPI Lite, ये जो वॉलेट है आपका, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कितना पैसा रख सकते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि UPI Lite, ये जो वॉलेट है, UPI Lite नाम का पर्स है, इसमें UPI Lite, इसमें क्या कर सकते हैं, इसमें आप अधिकतम मतलब मैक्सिमम आप क्या रख सकते हैं, अधिकतम दो हज़ार रुपये तक रख सकते हैं। कितना रख सकते हैं, दो हज़ार। दो हज़ार से ज़्यादा इस वॉलेट में आप नहीं रख सकते, ठीक है, इससे ज़्यादा आप इस वॉलेट में नहीं रख सकते। और इसमें तीसरा एक और है कि आप ये 24 घंटे में ज़्यादा से ज़्यादा चार हज़ार तक का भुगतान आप इस UPI Lite जो पर्स है, UPI Lite वॉलेट है, इससे आप कर सकते हैं। तो इससे क्या है, UPI Lite से ज़्यादा से ज़्यादा कितना कर सकते हैं 24 घंटों के अंदर, 24 घंटों के अंदर कितना ज़्यादा से ज़्यादा कितने का भुगतान कर सकते हैं, चार हज़ार रुपये तक का भुगतान कर सकते हैं। कितने का, चार हज़ार तक का भुगतान कर सकते हैं, ठीक है, भुगतान कर सकते हैं, कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ये क्या है, ये कुछ इसके फीचर्स हैं। तो पहला क्या है कि प्रति ट्रांजैक्शन आप मतलब एक बार में आप सिर्फ 500 तक ही यहाँ पर भेज पाएंगे दोस्त, यहाँ पर अगले के पास। ऐसा करेंगे कि आप ये समझे कि एक बार में आपने 1000 ट्रांसफ़र करना, नहीं, एक बार ये बाउंडेशन है 500 तक ही आप UPI Lite से भुगतान कर सकते हैं। और दूसरा क्या है, UPI Lite, इसमें आप अधिकतम ये जो वॉलेट है, ये जो पर्स है UPI Lite नाम का, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आप 2000 रुपया ही एक बार में रख सकते हैं, ठीक है, 2000 से ज़्यादा आप इसमें नहीं रख पाएंगे, ठीक है। अब 24 घंटों में मान लेते हैं 2000 रुपये आपके वॉलेट में आपके ये है, 2000 रुपये इसमें पड़े हुए हैं, ठीक है। तो 2000 रुपये आपने क्या कर लिया, पूरा का पूरा इस्तेमाल कर लिया, ठीक है। अब ये सोचे कि फिर अगले कुछ मिनट में फिर हम 2000 रुपये फिर इसमें ट्रांसफ़र करके फिर कर लें, फिर 2000 करके फिर कर लें, ऐसे तो हम 50,000 भी कर लें तो, अ, क-, कर लेंगे, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। इसमें क्या होगा, इसमें 24 घंटे में आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा आप 4000 रुपये का ही भुगतान कर पाएंगे। मतलब बात को समझिएगा, आप 2000 रुपये आप तो एक बार में कर दिए, फिर अगली बार में फिर एक घंटे बाद या 10 मिनट बाद आप 24 घंटे के अंदर फिर आपने 2000 कर दिया, तो अब उसके बाद आप भुगतान नहीं कर पाएंगे, सिर्फ 4000 तक ही भुगतान कर पाएंगे। और वॉलेट में ज़्यादा से ज़्यादा एक बार में आप 2000 ही रख पाएंगे, ठीक है। तो ये क्या है, ये इसके कुछ क्या है, फीचर्स हैं, जो लिमिटेशंस भी हैं UPI Lite के। अब देखिए प्रश्न ये उठता है कि इसके बेनिफिट क्या है, इसके लाभ क्या हैं, क्यों ये लेकर आया, इसके लाभ क्या हैं, ठीक है। तो लाभ आपके माइंड में आ रहा है कि नहीं आ रहा है कुछ, क्यों ये बेनिफिट क्या है इसके UPI Lite के, कमेंट में बताएं अगर आपको कुछ आ रहा है माइंड में। देखिए सबसे पहला कि ये फास्टर है, क्या है, ये तेज है, मतलब because no need to provide UPI pin, यहाँ पर आपको कोई भी यूपीआई पिन डालने की ज़रूरत नहीं होती। तो यहाँ पर क्या होगा, फास्टर होगा ये, because no need, no need, no need to provide, to provide UPI pin, UPI pin. मतलब आप जाते हैं कहीं, स्कैन करते हैं या फिर नंबर किसी का डालते हैं, फिर आप अपना यूपीआई पिन डालते हैं, तो ये क्या है, ये सब इसमें समय लगता है ना यूपीआई पिन वगैरह डालने में। यहाँ पर क्या है, ये फास्टर है, तेज़ है, आपने सीधा क्या है नंबर डाला और एक जैसे ही बटन दबाया क्लिक पर वो सीधा ट्रांसफ़र हो गया, तो ये तेज़ है, इसकी गति तेज़ है, तो ये लाभ है इसके, ठीक है। और इसी के साथ साथ क्या है, less chance of transaction failure, क्या है, less chance of transaction फेलियर, ठीक है। मतलब यहाँ पर जब इंटरनेट का कोई रोल होगा ही नहीं, कई बार ऐसा होता है ना कि आप स्कैन करते हैं, पिन विन डाल देते हैं, फिर भी वो प्रोसेसिंग करता रहता है, नेट आपका स्लो चलता है, कुछ होता है, तो यहाँ पर पैसे स्टक हो जाते हैं, फंस जाते हैं, ट्रांसफ़र नहीं हो पाता, ये फेल हो जाता है कई बार। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ तो यहाँ तो इंटरनेट का रोल ही नहीं है, आप पहले से ही ट्रांसफ़र करके बैठे हुए हैं और सिर्फ और सिर्फ क्या करना है बिना नेट की, तो यहाँ पर फेलियर का जो चांस है, ट्रांजेक्शन आपका जो फेल होना, वो बहुत कम चांस है, होगा नहीं ऐसा, ठीक है। तो इसके लाभ ये हैं, ठीक है, इसके क्या हैं, ये लाभ हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर कुछ टॉपिक्स को देखा, यहाँ पर क्या है देखा हमने, कुछ ऐसे टॉपिक्स को देखा जो आपके एग्ज़ाम के करंट में अपडेटेड टॉपिक्स को हमने यहाँ पर देखा, ठीक है। एल पी पी एस जो आपका आर बी आई का, आर बी आई लेकर आया, ठीक है। अब अगली क्लास में ऐसे छोटे-छोटे कुछ अपडेटेड टॉपिक्स हैं जो देख रहे हैं, उसके बाद हम यहाँ पर आपके, अ, क्रिप्टो करेंसी वगैरह पर आगे बढ़ेंगे और आपका बिटकॉइन वगैरह पर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। चलिए अब आज की क्लास में इतना ही। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक किया करें, कमेंट किया करें और अपने दोस्तों तक भी शेयर किया करें, 5 लोगों तक तो शेयर ही किया करें, और बताएं कमेंट में कि वीडियो कैसी लगी। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।